आपने सही कहा कि रंगोत्सव है, ये रामोत्सव है, ये उत्सव का समय है, लेकिन स्वामी जितेंद्रानंद सरस्वती जी, इस वक्त विरोधी ये भी कह रहे हैं, अब मैं उन्हें विरोधी कह भी सकती हूं या नहीं ये तो आप सही करिएगा, अगर त्रुटि हो जाए तो माफ भी करिएगा, लेकिन शंकराचार्य जी कहते हैं, स्वामी निश्चलानंद सरस्वती जी गोवर्धन मठ के शंकराचार्य हैं, वो ये कहते हैं मोदी जी लोकार्पण करेंगे, मूर्ति को स्पर्श करेंगे, तो क्या मैं वहां बैठकर तालियां बजाऊंगा? मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा शास्त्र सम्मत होनी चाहिए, ऐसे आयोजन में मैं क्यों जाऊं?
इस आलोचना के जो मूल में कारण है उसे समझने का प्रयास करें। तीन पीठ, पुरी, श्रृंगेरी और द्वारिका, तीनों के शंकराचार्यों ने अपना स्पष्टीकरण दे दिया है, तो महामंत्री के नाते मेरा बोलना उचित नहीं है। लेकिन दंड के अतिरिक्त चंवर छत्र सिंहासन नहीं जाएगा, ये तीन महीना पहले ही ट्रस्ट की तरफ से जो पहला पत्र, एक प्राइमरी पत्र की आपको आना है, तिथि यह तय हो रही है, इस तिथि पर आना है। इसलिए दूसरी बात कि जो लोग आज शास्त्रों के मर्यादा की बात कर रहे, वो लोग उस समय कहाँ थे जब श्री राम जन्मभूमि के आंदोलन में कारसेवकों के खून से लथपथ पड़े सौ गिरे हुए। क्या मुहूर्त देख करके बाबरी ढांचा गिराया गया था? क्या मुहूर्त देख करके षड्यंत्रों को जो धार दी गई, उस समय शास्त्री जी लोग कहाँ चुप थे? फिर भी मुहूर्त के मुद्दे पर जिन्होंने मुहूर्त दिया है, आचार्य गणेश्वर द्रविड़ शास्त्री, ये कोई पहली बात नहीं है मुहूर्त को लेकर के। 9 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को पहला मुहूर्त आचार्य जनार्दन शास्त्री कुंठे ने दिया। उस समय भी शास्त्रार्थ की चुनौतियां मिली, पराजित हुए, कुछ भाग खड़े हुए। दूसरा जो मुहूर्त हुआ 5 अगस्त 2020 प्रधानमंत्री ने भूमि पूजन किया, उस समय भी मुहूर्त को लेकर के चुनौती दी गई। और ये तीसरा जो मुहूर्त है 22 जनवरी, पौष शुक्ल पक्ष की द्वादशी, संवत 2080, तदनुसार 22 जनवरी 2024, इस मुहूर्त के लिए भी आज काशी के ज्योतिषियों ने ओपनली शास्त्रार्थ की चुनौती, जिन्होंने मुहूर्त के बारे में बोला है, काशी विद्वत परिषद ने चुनौती दी है, काशी के स्वतंत्र ज्योतिषी पंडित विनय झा ने चुनौती दी है, मैं नाम लेकर के बता रहा हूं। और गणेश्वर द्रविड़ शास्त्री जी जिन्होंने मुहूर्त किया, वो आज से जो पूजन कल से ही प्रारंभ कराए हैं, प्रायश्चित पूजा सरयू के तट पर कल से प्रारंभ हुई है, उन्होंने भी 6 पेज का एक पत्र लिख करके इस संदर्भ में सारी स्थिति स्पष्ट कर दी है। इसलिए जो आचार्य वरिष्ठ हैं उनके बारे में कोई टिप्पणी नहीं। जो नकारात्मकता में अपने लिए शंकराचार्य का पद ढूंढते हुए किसी राजनीतिक दल के गोद में बैठ करके पॉलिटिक्स कर रहे, जिनके अभिषेक तक पर सुप्रीम कोर्ट ने प्रतिबंध लगा के रखा है, ऐसे लोगों की मैं कोई बात इस सार्वजनिक मंच का कोई उपयोग या दुरुपयोग मैं नहीं करना चाहता।